मानस का रूप करूंगी मानस धुरूवीकरण की इस राजनीती में आखिर कौन इस वक्त फायदे में दिख रहा है मानस देखे ये अनुमान लगा पाना तो बहुत मुश्किर है लेकिन ऐसी उम्मीद की जा रही है की भारती जनता पार्टी जिस तरीके से आकरमक तोर पर कटर हिंदुत की रहा पर चल चल रही है तो निश्यत तोर पर वो जो हंदुवर की तमम जातियां हैं उनको एक तरीके से एक जुट करने की कोशिश में हुआ है वो खास तोर से दलित और पिछली जात्यों पर है क्योंकि यही वो दो ऐसी जात्या थी जिसका एक बड़ा हिस्सा भारती जन्ता पार्टी से अलग हुआ और वो इंडिया गड़बंधन के खाते में गया और ये इसलिये भी जरूरी हो जाता है भारती जन्ता पार्टी के लिए क्योंकि पीडिये के नारे के तहर जिस तरीके से अखले शादर समाजवादी पार्टी लगातार ये दावा कर रहे हैं कि अभी लडाई पहले 80 और 20 की थी लेकिन पीडिये का जो कुनबा है उसका इतना विस्तार हो गया कि लडाई 90 बनाम 10 की है तो ऐसे में हिंदू मतों के धुरूई करण के लिए जिस तरीके से प्रयास किये जा रहे हैं उसको देखर कि ऐसा लगता है कि इस बार भी मुकाबला बेहत रोमांचक होने जा रहा है और बड़ी कांटे की टकर होने जा रही है और अशी तमाम सारी सीट है जहापर मैं खुद भी गिया और मैं देखा कि किस तरीके से वहाँ पर खास तरसे मैं जिक्र करना चाहूंगा इसमें यहाँ पर एक कटहरी की सीट को अगर आप देख स्याएं हैं वो पीडिये को समर्थन करना था लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी मिले जिन जो यह कह रहे थे कि नहीं अब जो गलती होगी वो दुबारा नहीं होगी हिंदू जातियों को एक रहना होगा और जो कटोंगे बटोंगे का जो नारा है उसका वो समर्थन करते तो क्या वो आगे उसको लिखर के क्या दशा और दिशा है और क्या आज भी हिंदूत के नाम पर उत्तर प्रदेश के लोग क्या बीजेपी को सपोर्ट करेंगे यह बहुत कुछ तैह हो जाएगा इसको चुनाओ से इसलिए बार-बार यह कहा जा रहा है कि यह चुनाओ दर चार पांच बार तक एक-एक सीट का दोरा कर चुके हैं और लगातार वो चुनाओ प्रशार में जूटे हुए हैं और यह कोशिश कर रहे हैं कि कि किसी भी तरीके से जो हिंदू जाती हैं उनको एक जूट रखा जाए उनको एक छतरी के नीचे एक एंबर लाकर नीचे जिसको लेकर है अखले शादों भी लगातार आकरामा को आप देख रहें कि इस तरीके से वो अपनी जल्सभाओं में कटोंगे-बटोंगे-डारे पर हमला कर रहें बार बार फिद्डिये का जिक्र कर रहें बार बार वो युगाओं का सवाल उठा रहें रोजगार का सवाल और ये बतारे की बीते दस सालों में उत्तरफ प्रदेश को क्या मिला जो रोजगार का सवाल था जो पेपर लीक का मुद्दा खास तोर से जो ये इस बात को अखले शादो तमाम बार अपनी मंद से कहते हैं कि इस सरकार में कोई भी भरती सीधी होई नहीं पाई लोगों को न इतनात बटोगे कटोगे की बात करते कटक हिंदूत की बात करते तो वो कितना इंफलेंस कर पाएंगे उस वोडवाई को जो युवा है और जो पिछली बार लोग सभाचुनाओं में नरास नजर आ रहा था वो कितना इस नारे के नाम पर बीजेपी के साथ आएगा ये दे देखने वाली ये बात होगी अखिर धुर्वी करन की इस राजशिती में पीडिये का कितना शोर रहेगा निल दूबे